वेलकम टू नेक्ट नौकरी चैनल में आप लोगों का स्वागत है जो चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो चैनल को जुरूर लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अदर ग्रूप्स में भी जिससे की वो लोग भी बेनिफिट्स उठा सकें ठीक हैं तो देखे शुरू में लिख रखा कि आपको एक्जाम के टाइम स्क्रीनिंग के टाइम पर शुरू का जो आपके एक्जाम से उस समय सीटेट नहीं भी होगा दा चलेगा बटा आपको जब जोईनिंग लेनी है तब आपके पां सीटेट होना चाहिए तो ठीक है इस एड़टाजमेंट क के लिए और बोलते हैं CBSC के जो भी इनके लोकल स्कूल्स है या जो भी दिल्ली के अंदर स्कूल्स है उस समय उसके लिए यह पोस्टे आती है पोस्टे तो आती है स्कूल्स भी है यह कोई दिक्कत नहीं है इसमें कोई डाउट नहीं है बट यह एवरी इयर से इतनी उसके बाद ही आप यहां पर जाईए ठीक है हाली मेरे वीडियो बनाने से आपको यहां पर अपलाई नहीं करना है क्योंकि फी अच्छी खासी ले रहे हैं पेपर के लिए उसके बाद का मुझे इन्फोर्मेशन इसमें ज्यादा नहीं है तो अट्वर्टाजिमेंट आया है इसलिए मैंने सोचा कि चलो इस पर वीडियो बनाते हैं आप लोगों को अवेर कर देते हैं तो आपको जरूर यहां पर अपना विवेक यूज करना है ठीक है शुरू करते हैं इनके लिखा है दे लिखा है लार्ज नंबर गेट जो इन्हें चाहिए होता है लार्ज नंबर इवरी यह सही है देखो मैं बता रहा था कि यह निकालते हैं इस पोस्ट है इतनी सारी तो टीचर्स हो सकता चोड़के चले जाते हो और यह कॉंट्रेक्ट पर देते हो सेलरी उस तरीके की देते ह पारे में इन्होंने कुछ clear नहीं लिख रखा है तो आप लोगों को देखना है ठीक है तो आगे इन्हों लिखा है stage first screening exam तो जो आपका first है वो screening exam रहेगा वो 19 और 20 October 2019 को रहेगा ठीक है जो इनके schools रहेंगे उनके लिए और scorecard will make candidate eligible to appear for the remaining stage of the selection process तो आपको एक scorecard देदेंगे तो आपको वो scorecard अपने पास रखना है ठीक है scorecard के द्वारा ही आप फिर जो प्रोसेस इंका इंट्रिव्यू का उसमें जा पाएंगे लिखा है holders scorecard who want to improve their scores आप improve भी कर सकते हैं next exam देखे those desires of upgrading themselves for the candidate holding scorecard for TGT may no one to obtain card of PGT having acquired additional qualifications तो यह इन्होंने कुछ details लिख रखी है इसनी clears तो नहीं है सारी बातें बट मुझे जो समझ में आ रहा है उसके लिए यह है कि आपको scorecard है आप improve कर सकते हैं उसका दुबार से एक्जाम दे सकते हैं और आपको जब scorecard मिल जाएगा उसी के आपको इंटर्वी में जाना है उसके बाद आपका थर्ड जो स्टेज रहेगा आपको कंप्यूटर की नॉलीज अच्छी होने चाहिए थर्ड स्टेज आपका यह रहेगा उसके बाद यहां पर आपका स्टेज 2-3 विल बी हेल्ड ऑन टेंडम अंदर दा एजन्सी और बोर्ड ऑफ एडिमिनिश्टेंट एट हैड़ कमांड स्कूल मेंजमेंट ठीक है तो आपको बाद में जौब मिलने वाली है वह बोर्ड पे निर्वर करेगी जहां जहां पर लोकल इनके स्कूल होंगे वहा आगे पड़ते हैं online screening test online screening test में के लिखा है क्वालिफाइट इंट्रिव्यू एविलेशन और टीचिंग स्किल्ड दा कैंडिट शुड है पास्ट ऑनलाइन स्क्रीनिंग टैस्ट इस विन शेड्यूल 19 और 20 अक्तूबर 2019 ठीक है उसके बाद आपका शेड्यूल 19 और 20 का जो विल भी जो पोस्ट का एक्जाम है वो PGT TGT और PRT ठीक है PGT TGT और PRT का आपका एक्जाम होने वाला क्वैठ्योचन से इसमें यहां पर दे दी है PGT के लिए पोस्ट क्रेजूशें चाहिए 50 परसंट मार्क साथ होने चाहिए और इन्होंने से कंडिशन साची लिखी है पोस्ट ग्रेजुशन बट मोर देन 50 मांक्स पोस्ट ग्रेजुशन विद दर सब्जेक्ट अप्लाइट फॉर था अलसो इलिजबल ठीक है तो इनने रिखाएंगा अगर 50% से मांक्स कम है किसी का ग्रेजुशन में अगर उसके पोस्ट ग्रेजु इननने और जो एज रहने वाले है देखी एज एक अपरेल 2020 तक के लिए इननने एज लिख दिया है फ्रेश कैंडिडेट के लिए ब्लोव 40 एर्स लिख दिया है केस ऑफ दिल्ली में रहेगा टीजटी पी आर्टी शुडबी 29 और पीजटी 36 ठीक है टीजटी पी आर्टी ज लिख दिल्ली में 40 वाले एविलेबल होंगे और इंडिया के अंदर कहीं भी 47 वाले भी जॉब कर पाएंगे ठीक है सी टैट टी टैट सी टैट और टैट इस नोट मेंडेट्री इस अपैरिंग ऑन लाइन स्क्रीन टेस्ट जो ऑनलाइन पेपर होने वाला उस समय ने कोई ज होना चाहिए ठीक है उससे पहले नहीं भी होगा तो चलेगा एक बार इन्होंने यही लिखा है ठीक है और बात करते हैं स्क्रीनिंग टेस्ट स्क्रीनिंग टेस्ट 2009 विल भी ठीक है इसमें एक्जाम में क्या आने वाला वह हो 19-20 अक्टूबर 2019 यहां पे इन्होंने एक्ज रहेगा और पार्ट टू भी रहेगा ठीक है जर्नल अवेर्नेस मेंटल एबलिटी इंग्लीश कंपरहेंशन एड्यूकेशनल कंसेप्ट अंड मेत्रलोजी और इस पेस्पीक टू सब्जेक्ट ठीक है 90 नंबर तो आपके फस्ट 90 सेकेंड रहेगा टोटल 180 मिनिट्स का आप लिए नंबर का अपका एग्जाम है और देखें टीट इन्होंने लिगाए फोलटी टीटी पेपर औफ सांज स्था और शॉशल साइन्स सब्जेक्ट देर वी पॉर्षन ऑफ यॉश्ट्र पैटन फोर्टा पैरलाल ने सब्जेक्ट फॉर्ट फॉर्टी टीटी फिजिक्स physics will have 20 questions of chemistry and biology अगर मालो आप TGT physics बनते हैं तो आपको question आएंगे किस से 20% questions आपके कहांस आएंगे chemistry से भी आएंगे और biology से भी आएंगे अगर आप TGT history बन रहे हो paper will be 20 आपके geography से भी आएंगे political से भी आएंगे मगर आप SST के teacher बनते हो तो आपको तीनों subject से question आने वाले हैं कहने का मदब इनका यह है next part देखते हैं जो पार्ट आपका primary के लिए रहना PRT के लिए उसमें जर्नल अवेरनेस mental ability English comprehension educational concept and methodology ठीक है तो यह सब आएगा 90 नंबर का आपका paper और 90 मिनट में आपको paper देना है ठीक है और PGT TGT candidate who fail in part B but past part A may option to take as a scorecard for PRT ठीक है इनने लिखा candidate who fail अगर fail हो जाते हैं part B में तो part A may option to take as a scorecard for PRT ठीक है PRT के लिए scorecard तो इसमें इन्होंने एक option दिया है इन्होंने यह लिखा है clear करके कि अगर माल लो आप PGT TGT candidate जो हो PGT और TGT के लिए जो भी apply कर रहे हैं अगर वो part B में fail हो जाते हैं तो part A उनका clear है तो part A सबका सेम है PRT का भी TGT का भी और PGT का भी तो लिखते हैं पार्ट A में option to take scorecard of PRT तो PRT वाला आप card ले सकते हैं और PRT की जो पोस्ते हैं वहां पे आप apply कर पाएंगे क्योंकि first page पार्ट A है वो सबके लिए same है अगर आप second में fail हो गए TGT PGT में तो आप primary में teacher फिर भी बन पाएंगे इसनके कहने का मतलब यह है यहां पर ठीक है score will be normalized 200 तो normalize करेंगे क्योंकि अलग अलग तरीके से अलग लग पेपर बहुत सारे लोग हो सकते हैं there will be negative marking one for negative marking भी रहेगी inducted to each wrong question part A B will be available together and the candidates have freedom to answer question in the order in which they prefer to qualify the candidate must score minimum 50% marks in each part तो आपको 50% marks लाने ही है every part के अंदर तो देखिए exam fees इन्होंने यहां पर लिखती है 500 रहेगी आपकी exam fees जो non refundable रहेगी registration लिख रखा है candidate are accepted to registration online for the screening exam by logging on to the registration portal ठीक है यह website है इनकी इस पर आप जा सकते हैं www.aps-csb.indy Google पर लिखेंगे Army Public School वैसे इनकी website आज आएगी और यह भी आप देख पा रहे हैं website यहां पर मैंने इसको mark किया है तो यहां पर आप देख पाएंगे इनकी website पर जुरूर आप वीजिट जुरूर कर लीजी एक बार ठीक है दा रजिस्टेशन पॉर्टर विल बी ओपन एक सब्टेंबर एक सब्टेंबर से इनका रजिस्टेशन पॉर्टर ओपन हो चुका जो 21 सब्टमबर 2019 तक कैंडिडेट कैंड रिजिस्टेट कर रहे हैं सकेंगे दस एम से शुरू होने के बाद एक सितंबर से पांच पीम 21 सितंबर तो शाम के पांच बज़े तक किस सब्टमबर तक ओनलाइन पॉर्टर एवलेबल रहेगा उसके बाद यह रिजिस्टेशन जो मैटर है यह सारा क्लोज हो जाएगा फिल अप पर्सनल इंफॉर्मेशन ऑफ दा एप्लिकेशन फॉर्म दा सिस्टम विल टेक आस्क दा कैंडिडेट टू पे एक्जाम ऑनला उसके बाद आपको फोटोग्राफ प्रूफ डेट ऑ बर्थ सर्टिफिकेट एकैडमी क्वालिफिकेशन से यह सब आपको डिटेल्स उसमें रखनी है इनकी वेबसाइट आपको मैं बताई चुका हूं तो एक्जाम जो सेंटर रहने वाले हैं उनकी इन्होंने लिश्ट द में आ जाएंगे आपके टेंटिटी जो दिरकी डेट एक्जाम उननीस और भी सक्टूबर में रहेगा पॉब्लिकेशन और रिजल्ट जो रहेगा वो तीस अक्टूबर को आपको रिजल्ट भी मिल जाएगा ठीक है सेंपल कोश्चन पेपर जो हैं की वेबसाइट पे आप टू डिमांड टू लॉग इन तो मलग आप इनके जो सेंपल पेपर से लास्ट यर के वह भी आप वहां से ले पाएंगे इनकी वेबसाइट से पार्ट है क्या आपको पेपर लेने तो इन्होंने पेमेंट लिख रखी आपको पेमेंट देनी है और आपको वहां से पेपर डाउनलोड कर पाएंगे इनकी वेबसाइट से जाके ठीक है तो काफी सारी मैटर लिख रखें इन्होंने तो देखिए जो पेपर लिष्ट ऑफ पब्लिक स्कूल्स है तो यह देखिए एपिस पूने एपिस किरकरा डिगी दिवुरोड देवाली मुंबई एहवन नगर त सकते हैं कि कहां-कहां पर इनके स्कूल्स हैं जो इनको उनने बता रखें शुरू में कि इनके टोटल स्कूल्स है 137 स्कूल्स ठीक है तो लिस्ट ऑफ दा सब्जेक्ट पीजिटी देखिए अब लिस्ट देदी इंग्लिश पीजिटी रहेगा हैंदी पीजिटी which is not Tgt कै कोई post यहां पर आप सकते हैं अब कोई post नहीं है और accounting के अंदर और home science की कोई post नहीं है, TGT के अंदर ठीक है, उसके इलावा सारी TGT की post यहां पे अवेलेबल नहीं है, मेनने बता दिया है, मैंने भी आपको शुरू में बता दिया, मास्टर डिक्रीं लिए मैहत में मांस्टर डिए3 तैनल बी अर्ट्रेटी के सब्राइब क्लिए 3 के लिए आपकर आपके पास आप देख सकते hugely भी ले सकते हैं और जब इनकी वेबसाइट से जाके आप डाउनलोड कर लेंगे तो भी आप यहां पर यह सब देख पाएंगे ठीक है प्यार्टी के लिए तो लगब शुरू में बात कर सुके हैं इसकी बारे में लिस्ट आप एक्जाम सेंटर ठीक है यह अगर तला आग रा इसमें समझ में नहीं आ रहा है और बेमिट ले रहे हैं 500 तो इसलिए मैं आप से कहूंगा कि आप इनकी वेबसाइट पे विजिट कीजिए और जो इनके और स्कूल से उनके बारे में फुल इंफॉर्मेशन निकालिए कि यह वाकिय में और इजिनल टी में इसी तरीके से इ बनाऊंगा तो कोई और बता देगा तो इसलिए आपको पूरा वेर होने के बाद ही यहां पर अपलाई करना है तो इसमें है सिर्फ इतना ही थैंक यू धन्यवाद अवेर जुरूर रहिए जब भी हम कोई भी वीडियो बनाए हम बनाए या कोई भी उसे चेक अच्छे से क कीजिए क्योंकि पैसा भी आपका है टाइम भी आपका है और टाइम वेस्ट और पैसा वेस्ट तो फिर कुछ मतलब नहीं रह जाता है तो वीडियो ओरिजिनल देखिए और जिनल टीप की बातें कीजिए उसके बाद ही आप यहां पर अपलाई कीजिए ठीक है थैंक यू देखिए और बास